पर देखिए जो टॉपिक आज हमने लिया है, आज का टॉपिक आपका सर्वनाम है। पर देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए पहला नंबर आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वनाम पद है चिन्हित कीजिए। अब यहाँ पर देखिए आपको बताना है कौन सा सर्वनाम पद है चिन्हित करिए, राधा, वह, सुंदर और विभीषण। तो आप कहेंगे राधा और विभीषण दोनों तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है, सुंदर विशेषण है, सुंदर क्या विशेषण है। अब पूछा क्या गया है, पूछा गया है कौन सा सर्वनाम है, तो सर्वनाम आपका यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा वह। जिनका भी जवाब वह आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, और यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, यहाँ पर आपको कमेंट करना है। पूछा गया निम्नलिखित में से सर्वनाम है। अब बताइए इसमें से सर्वनाम यहाँ पर कौन सा है। अब यह सभा, मनुष्य, हिमालय, तो आप कहेंगे सर्वनाम की बात हो रही है तो सर्वनाम आपका यह होगा, जो कि बिल्कुल राइट आंसर है। और जबकि सभा, मनुष्य और हिमालय ये आपके संज्ञा है, ये क्या है, ये आपके संज्ञा है। तो आंसर क्या होगा, विकल्प नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, और यहाँ पर देखिए निर्देश दिया गया निम्नलिखित प्रश्न में से रिक्त स्थानों की उपयुक्त सर्वनाम से पूर्ति कीजिए, लिखा हुआ है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। चलिए यहाँ पर बताइए सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए तीन नंबर का जवाब देना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, मैं कल दिल्ली जा रहा हूँ। तो देखिए सर्वनाम आपके अगर देखा जाए तो टोटल कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। वैसे सर्वनाम के भेद तो छह होते हैं, लेकिन कुल सर्वनाम की संख्या पूछेगा तो आप बताइए ग्यारह होते हैं। कौन कौन से होते हैं, मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। टोटल आपके ग्यारह होते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे जो आंसर आपका है बिल्कुल सही है, विकल्प नंबर बी के साथ आपका जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं। अब देखिए सर्वनाम के भेद की हम बात करेंगे तो अभी हमने बताया था सर्वनाम के भेद होते हैं छह, पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, निजवाचक, संबंधवाचक, अनिश्चयवाचक और प्रश्नवाचक। यानी जब हम सर्वनाम की भेद की बात करेंगे तो छह बताइएगा, अगर पूछे कि हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं तो फिर आप बताइएगा कि ग्यारह होते हैं। चलिए अगला प्रश्न बताइए। अब देखो यहाँ पर पूछ भी लिया गया है हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका ग्यारह होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, बिल्कुल सही है, पांच नंबर का सी होगा। बताइए कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है, तो आप कहेंगे सर्वनाम का भेद पूछा गया है तो पुरुषवाचक होता है, निजवाचक होता है, प्रश्नवाचक भी होता है, अनिश्चयवाचक भी होता है, संबंधवाचक भी होता है, लेकिन गुणवाचक आपने नहीं पढ़ा होगा। गुणवाचक तो ये विशेषण का भेद है, गुणवाचक सर्वनाम का भेद नहीं है, ये विशेषण का है। आंसर जाएगा विकल्प नंबर बी के साथ।
और यहाँ पर देखिए आपको बताना है, जो शब्द पूर्वापर संबंध से किसी भी संज्ञा के बदले आता है उसको क्या कहते हैं, है ना, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं सर्वनाम। ऑप्शन क्या होगा? विकल्प नंबर आपका ए नंबर सही होगा। और यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका है, पूछा गया प्रयोग की दृष्टि से सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो अभी हमने बताया था कि प्रयोग की दृष्टि से सर्वनाम के आपके छह भेद होते हैं। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी आपका होगा, याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है। यहाँ पर बताइए पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? अगर हम पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करेंगे कितने भेद होते हैं, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा बताइए। यहाँ पर आंसर क्या होगा? और आंसर आ चुका है पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पहला तो आपका उत्तम पुरुष होता है, है ना, कौन सा होता है? उत्तम पुरुष होता है। दूसरा आपका मध्यम पुरुष होता है, है ना, मध्यम पुरुष होता है। तीसरा आपका अन्य पुरुष होता है। तीसरा कौन सा होता है? अन्य पुरुष। तीन होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर बिल्कुल सही है। जो सर्वनाम शब्द वक्ता, श्रोता अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी नंबर बिल्कुल सही आपका होगा। वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, वाक्य सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे। अब देखिए, हाँ यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर क्या होगा? हाँ बिल्कुल देखिए यहाँ पर राइट आंसर आपका पुरुषवाचक होगा। साफ साफ देखिए क्लियर हो रहा है ना। वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, है ना। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता के द्वारा खुद के लिए या दूसरों के लिए किया जाता है उसे हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तुम, आप, यह, वह, ये, वे, ये सब आते हैं। आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन निजवाचक सर्वनाम नहीं है? तो देखिए निजवाचक सर्वनाम की अगर हम बात करेंगे तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर जो हम लिखा हुआ है ना, हम निजवाचक सर्वनाम में नहीं आता है, ठीक है ना। हम तो पुरुषवाचक में आता है, पुरुषवाचक में मैं आता है, हम आता है, तू आता है, तुम आता है, आप आता है, वह आता है, यह आता है, वे आता है, ये ये पुरुषवाचक की बात है। अगर हम निजवाचक की बात करेंगे ना तो निजवाचक में आपको क्या क्या आता है? निजवाचक की बात कर रहे हैं, निजवाचक में आप आएगा, ठीक है ना, आप, जैसे आप ये है ना, यही आप है, ये निजवाचक सर्वनाम में आपका आएगा, खुद भी आएगा, निज भी आएगा, हम नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी होगा। जो और सो ये आते हैं संबंधवाचक सर्वनाम में आते हैं। निश्चयवाचक की बात करेंगे तो यह है और वह आता है। हम ताजमहल देखने जाएंगे, रेखांकित पद यहाँ पर क्या तेरह नंबर का जवाब देना है। हम ताजमहल देखने जाएंगे तो यहाँ पे आंसर आपका होगा पुरुषवाचक सर्वनाम। देख लीजिए सभी का आ रहा है, तेरह नंबर का भी आ रहा है। क्वेश्चन नंबर देख लीजिए सभी का तेरह नंबर का भी आंसर आ रहा है। हम ताजमहल देखने जाएंगे, पुरुषवाचक सर्वनाम है, है ना, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? मुझे बहुत ही आसान है, मुझे जो आपका है ना, मुझे, हाँ बिल्कुल देखिए करेक्ट आंसर दिया गया है उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष में मैं, हम, मैंने, मेरा, हमारा और मुझे और मुझको, ये सब आपको देखने को मिलता है। आंसर लगाएंगे विकल्प नंबर आपका यहाँ पर पहला वाला बिल्कुल सही आंसर आपका यहाँ पर होगा। हम के विषय में कौन सा कथन गलत है? पंद्रह नंबर बताइए। हम के कथन, हम के विषय में कौन सा कथन गलत है? तो आंसर जो आपका लिखा हुआ है ना, देखिए उत्तम पुरुष सर्वनाम तो है ये तो बिल्कुल सही है। बहुवचन सूचक सर्वनाम है ये भी सही है। उत्तम पुरुष बहुवचन सूचक सर्वनाम है ये भी सही है, लेकिन एक वचन सूचक मध्यम पुरुष सर्वनाम थोड़ा है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आपका क्या है, गलत है आपका। यहाँ पर बताइए निम्नलिखित जोड़ों में से उत्तम पुरुष वाले जोड़ों को पहचानिए। अब उत्तम पुरुष वाला कौन सा है? तो उत्तम पुरुष अभी हमने बताया मैं आता है, हम आता है। अब देख रहे हैं ना, मैं हम लिखा हुआ है पहला ही विकल्प, इसी को लगा दीजिए। सोलह नंबर का आपका ए नंबर सही होगा। यहाँ पर देखिए पूछा गया निम्नलिखित में से कौन पुरुषवाचक सर्वनाम है। अब देखिए पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करेंगे तो पुरुषवाचक सर्वनाम बताइए यहाँ पर क्या होगा। पुरुषवाचक सर्वनाम आपको बताना है। और पुरुषवाचक में हमने बताया है कि तू भी आता है, तुम भी आता है, आप भी आता है, मैं भी आता है, हम भी आता है। तो आंसर क्या होगा, ए नंबर होगा। वैसे भी के क्या जो आपका लिखा है ना, ये तो प्रश्नवाचक में आ गया, सिंपल सी बात है प्रश्नवाचक में। जो आपका जो है ना, जो, जो और सो, ये संबंधवाचक में आता है, ये संबंधवाचक में आता है। और कोई, कोई का मतलब हमें कंफर्म ही नहीं है कौन है, कोई और कुछ जब ये आता है ना तो ये अनिश्चयवाचक होता है। कौन सा होता है? अनिश्चयवाचक वाचक होता है जब कोई और कुछ शब्द आपको देखने को मिलते हैं। तो अठारह नंबर में देखिए बताना निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करिए। और पूछा गया रेखांकित शब्द के आधार पर पुरुषवाचक सर्वनाम का भेद का सही विकल्प क्या होगा। वह कल मुझसे मिलने आएगी, ठीक है ना। देखिए सर्वनाम एक बार आप पढ़ लेंगे, बहुत कोई बहुत कठिन टॉपिक नहीं है, कठिन इतना टॉपिक आपका नहीं है, एक बार पढ़ लेंगे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और इससे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अठारह नंबर के यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है, बिल्कुल सही है, यहाँ पर कह रहे हैं अन्य पुरुषवाचक, ठीक है ना। अन्य पुरुष में क्या आते हैं, अन्य पुरुष में आपके देखिए आपको देखने को मिलता है, यह तो देखने को मिलता ही है, वह है ना, वे और ये, ये सब आपके अन्य पुरुषवाचक हैं आपके। अगला प्रश्न बताइए, आपकी आपकी सब राह देख रहे हैं, रेखांकित शब्द यहाँ पर कौन सा है? उन्नीस नंबर का आपको बताना है। आपकी सब राह देख रहे हैं, ठीक है ना, आपकी सब राह देख रहे हैं। तो जिन शब्दों का प्रयोग वक्ता स्वयं के लिए करता है उन्हें हम कहते हैं निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप जो है निजवाचक सर्वनाम का रूप है आप, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा बताइए। देखिए आपकी अगर हम बात करेंगे ना आप, तो आप तो पुरुषवाचक में आता है और पूछा क्या गया है, आपकी सब राह देख रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो आपका निजवाचक लगा देंगे, निजवाचक है ना, आपकी सब राह देख रहे हैं, निजवाचक सर्वनाम होगा। हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, वह आप ही चला गया वाक्य में रेखांकित शब्द यहाँ पर बताइए, सर्वनाम के किस भेद का उदाहरण है? वह आप ही चला गया, बीस नंबर का देखिए जवाब देना है और यहाँ पर जवाब आ गया है, बीस नंबर का बता रहे हैं, है ना, बीस नंबर का यहाँ पर देखिए जवाब बताया जा रहा है, कह रहे हैं बी नंबर बिल्कुल सही है, है ना, निजवाचक होगा। अगला प्रश्न बताइए, मैं अपने आप काम कर लूँगा वाक्य में रेखांकित सर्वनाम का भेद बताइए, तो यहाँ पर भी आपका क्या होगा, निजवाचक होगा, आप लगा हुआ है निजवाचक होगा। आप भला तो जग भला, यहाँ पर बताइए कौन सर्वनाम होगा, फिर से यहाँ पर भी आपका निजवाचक होगा क्योंकि आप लगा हुआ है। उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए वाक्य में सर्वनाम के भेद का सही विकल्प है। घनश्याम ने अपने आप कार्यक्रम की पूरी तैयारी कर ली, तो आप कहेंगे अपने आप की बात हो रही है, तो आप लगा है ना, तो फिर से आपको निजवाचक लगा देना है। तो निजवाचक से जो भी प्रश्न आप बनेंगे इस तरीके से आप आराम से कर सकते हैं। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। और 24 नंबर में आपको बताना है निम्नलिखित में से क्या एक संबंधवाचक सर्वनाम है। तो देखिए संबंधवाचक में अभी हमने बताया था कि संबंधवाचक में आपको देखिए यहाँ पर <clears throat> कौन सा आपका सर्वनाम नहीं है, ठीक है ना। तो देखिए जो और सो ये तो होता ही है, है ना, जो सो तो होता ही है और साथ में वहां भी होता है, लेकिन जो यह लिखा हुआ है ना, यह ये आपका संबंधवाचक सर्वनाम में नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर। यह तो निश्चयवाचक सर्वनाम है, यह क्या होता है, ये निश्चयवाचक होता है। देखिए जो सो तो कंफर्म है, संबंधवाचक होता ही है, और साथ में एक और वर्ड याद रखिएगा, वहां भी आपका संबंध वाचक सर्वनाम के अंतर्गत आपका आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यह मेरी पतंग है, रेखांकित का यहाँ पर भेद बताइए क्या होगा। यह मेरी पतंग है, बहुत ही आसान प्रश्न है और उम्मीद है यहाँ पर भी जवाब देखिए सभी का सही आना चाहिए। 25 नंबर के यहाँ पर बता रहे हैं निश्चयवाचक, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर पहला ही विकल्प आपका सही होगा। यहाँ पर बताइए वह के अपादान कारक का बहुवचन रूप क्या होगा। वह तो वैसे भी निश्चयवाचक सर्वनाम है, अब पूछा गया है कि अपादान कारक का एक वचन रूप क्या होगा, तो यहाँ पर होगा उससे होगा, उससे यानी अपादान कारक का एक वचन रूप होगा। और इसके लिए के लिए अगर हम बात करेंगे तो संप्रदान कारक का एक वचन रूप है, उसको यानी कर्म कारक का एक वचन रूप है। तो आंसर लगाएंगे ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है, 26 नंबर का आपका ए नंबर सही है। यहां पर बताइए इनमें से क्या एक निश्चयवाचक सर्वनाम है, तो आप कहेंगे निश्चयवाचक पूछा गया है, तो निश्चयवाचक में भी हमने बताया था कि जो यह होता है ना वो आपका निश्चयवाचक में ही आता है। कोई की बात करेंगे ये आपका अनिश्चयवाचक में आता है, ठीक है ना।
और आप जानते हैं निजवाचक में आता है, बिल्कुल सही है, है ना। हम जो है उत्तम पुरुष से, उत्तम पुरुष वाचक सर्वनाम में आपका आएगा। यह कौन सा सर्वनाम है? नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करिए। 28 नंबर बताना है। यह कौन सा सर्वनाम है? तो देखिए यह अभी हमने बताया ना, बहुत देखिए एक ही प्रश्न जब आप बार बार पढ़ेंगे ना तो बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। यह जो होता है ना, ये आपका क्या होता है? ये आपका निश्चयवाचक सर्वनाम होता है। अगर हम आपकी बात करेंगे, आप, आप होता है निजवाचक होता है। अगर हम पुरुषवाचक की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका आएगा मैं और तुम। क्या आएगा? मैं और तुम आएगा। अगर संबंधवाचक की बात करेंगे तो अभी हमने बताया था जो और सो, ये शब्द आपको देखने को मिलते हैं। वह बहुत अच्छा लड़का है, वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है। वह बहुत अच्छा लड़का है, तो सिंपल सा जवाब है यहाँ पर कैसा है? निश्चयवाचक सर्वनाम आपका है। कोई सज्जन आपको बुला रहा, अब देखिए कोई है ना तो हमें कंफर्मेशन है नहीं, तो यहाँ पर मार देंगे अनिश्चयवाचक वाला, बहुत ही आसान था। कोई आ रहा है, यहाँ ये भी आपका अनिश्चयवाचक लगा देंगे। अनिश्चयवाचक सर्वनाम का अपादान कारक में बहुवचन रूप क्या होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम का जो अपादान कारक में बहुवचन रूप क्या होगा? तो याद रखिएगा यहाँ पर होगा किन्हीं से। क्या होगा? किन्हीं से। आंसर आपका यहाँ पर देखिए किन्हीं से कहेंगे तो भी इसमें कोई कंफर्म तो है नहीं, है ना। तो आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन आपका सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका है। निम्न में से यहाँ पर बताइए सर्वनाम शब्द यहाँ पर कौन सा है? तैंतीस नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। अगर हम सर्वनाम की बात करेंगे तो देखिए दान, भजन और पढ़ना और साथ में लिखा हुआ है कुछ, ठीक है ना। तो कुछ देखिए, कुछ और कोई, ये शब्द आपने देखा होगा, ये कहाँ पर देखने को मिलते हैं? अब जैसे हम कहते हैं कुछ रुपए दे दो, कोई कंफर्म तो है नहीं, निश्चित तो है नहीं, कोई आ रहा है, क्या पता है कौन आ रहा है, तो इन सब में क्या होता है? अनिश्चयवाचक सर्वनाम आपका होता है। यहाँ पर बताइए अनिश्चयवाचक सर्वनाम यहाँ पर क्या है? अभी देखिए कोई और कुछ तो हमने बताया ही है, फिर से देखिए कोई आ गया। जो करेगा सो भरेगा, रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या है? पैंतीस नंबर बताइए। जो करेगा सो भरेगा, तो कंफर्म है, जो और सो हमने बताया था संबंधवाचक सर्वनाम के अंतर्गत काउंट करते हैं। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। देखिए सभी का मोस्टली जवाब सही आ रहा है, है ना, सभी का सही जवाब आ रहा है। इसके बाद आपके अभी देश विदेश के भी प्रश्न लिए हैं, है ना, इसी के बाद मिलेंगे जल्दी से। संबंधवाचक सर्वनाम बताइए, यहाँ पर देखिए छत्तीस नंबर बताइए। तो देखिए यहाँ पर आपको बस कोई दिमाग एक भी एक्स्ट्रा नहीं लगाना है, जहाँ पर आपको जो और सो दिख जाए समझ जाओ वहाँ पर संबंधवाचक सर्वनाम होता है आपका। यहाँ पर बताना है निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्प दिए गए हैं, उस विकल्प का चयन करें जो सर्वनाम के भेद का सही विकल्प है। जिसको हमने बुलाया था वह आया है। अब जिसको हमने बुलाया था इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर आपका होगा संबंधवाचक होगा, है ना, बिल्कुल सही है।
देखिए जिसने और जिसके, और जो और सो तो आता ही है, साथ में दो शब्द और याद रखिएगा। अगर आपको जिसने कहीं दिख, लिखा मिल जाए जिसने, या फिर मिल जाए जिसके, है ना, जो सो तो है ही संबंधवाचक में, और जिसने जिसको मिले तो ये भी आपको मार के आना है संबंधवाचक में। और यहाँ पर बताइए संबंधवाचक सर्वनाम है, तो फिर से देखिए आपका जवाब यहाँ पर क्या होगा बताइए। जिस, है ना, जिस बिल्कुल सही है, हाँ जिस, जिस भी आपका सर्वनाम में ये आता है संबंधवाचक में। किस किस से झगड़ा करते फिरोगे, रेखांकित पद यहाँ पर क्या है। अब देखो यहाँ पर सिंपल सा जवाब है, क्वेश्चन मार्क दिख गया है। जब क्वेश्चन मार्क दिख गया है तो यहाँ पर क्या ये, ये प्रश्नवाचक सर्वनाम है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, सी नंबर होगा। प्रश्नवाचक सर्वनाम यहाँ पर बताइए कौन सा है, तो प्रश्नवाचक सर्वनाम यहाँ पर जो लिखा है ना कौन, आंसर आपका जाएगा कौन क्या क्यों, है ना। देखिए तीन आप ये वर्ड तो याद ही रखिए, कौन क्या और क्यों, ये अगर आपको देखने को मिलेगा तो आप समझ जाइए कि प्रश्नवाचक सर्वनाम है, कोई नहीं, कौन ये कोई तो अनिश्चयवाचक हो जाएगा आपका। निम्न में से सर्वनाम शब्द बताइए, 41 का आपका जवाब यहाँ पर क्या होगा, चलिए सर्वनाम बताना है। 41 नंबर का यहाँ पर देखिए जवाब बताया जा रहा है, कह रहे हैं कौन होगा, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। कौन और क्या, है ना, ये कैसे है, ये तो आपके प्रश्नवाचक सर्वनाम है, ठीक है ना। यहाँ पर ऑप्शन आपका डी नंबर सही है। यहाँ पर पूछा गया है सात शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है, है ना। यहाँ पर आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा, देखिए क्रिया विशेषण में तो कर सकते हैं, हाँ सर्वनाम में नहीं कर सकते हैं। देखिए सर्वनाम शब्द देखा होगा सदैव ये संज्ञा के, संज्ञा के बदले प्रयोग होते हैं, है ना। तो आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर आपका सही होगा। निम्नलिखित में से क्या एक अप्राणीवाचक प्रश्नवाचक सर्वनाम है, है ना। यहाँ पर बताइए एक अप्राणीवाचक प्रश्नवाचक सर्वनाम है, 43 का जवाब तो यहाँ पर होगा क्या, है ना, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है, तो देखिए बहुत ही सिंपल से जवाब है। अनिश्चयवाचक देखिए यहाँ पर जो आपका लिखा ना जो और वह, ये नहीं होगा, बाकी तो सब है आपके। निम्नलिखित में से क्या तू यानी पुरुषवाचक के संबंध में कारक का बहुवचन रूप इनमें से कौन सा नहीं है, बताइए। 45 का देखिए आपको कमेंट करना है। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, 45 नंबर का देखिए जवाब आ गया है। लिखा हुआ है ना तू, यानी यहाँ पर क्या तू के संबंध कारक का एक वचन रूप नहीं है, तो यहाँ पर जो लिखा है ना तेरे लिए, है ना, देखिए तू जो है के संबंध कारक का एक वचन रूप तेरे लिए नहीं है, ये संप्रदान कारक पुरुषवाचक एक वचन रूप है। हिंदी में तीन पुरुष आपने पढ़ा है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। आंसर जाएगा विकल्प नंबर एक के साथ। यहाँ पर बताइए मैं उत्तम पुरुष के संप्रदान कारक का एक वचन रूप नहीं है, है ना, तो मैं जो है मैं का संप्रदान कारक का एक वचन रूप होता है, मुझको होता है, मेरे होता है, मेरे लिए होता है तथा मुझे, है ना। तो आंसर जो आपका मेरे लिखा हुआ है ना यही आपका नहीं है, मेरे नहीं होगा, बाकी सब है, मुझको, मेरे लिए और मुझे, ये आपको देखने को मिलता है।
चलिए छियालीस नंबर का देख लीजिए, सभी का ए नंबर आ रहा है। मैं जा रहा हूं चिंता मत करना, है ना, बताइए। तो सिंपल जवाब है, मैं जा रहा हूं मेरी चिंता मत करना। यहाँ पर क्या कौन शब्द आएगा? मेरी आएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए आपकी स्क्रीन पर है, यह मकान मेरे भाई का है, रेखांकित पद क्या होगा? यह मकान मेरे भाई का है, इसका मतलब ये क्या है? ये संकेतवाचक सर्वनाम विशेषण है आपका। आंसर जाएगा विकल्प नंबर बी के साथ। बुरा शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? अगर हम बुरा शब्द का प्रयोग करेंगे तो बुरा शब्द का देखिए प्रयोग सर्वनाम, सर्वनाम के रूप में नहीं कर सकते, सर्वनाम के रूप में नहीं किया जा सकता है, क्योंकि बुरा सर्वनाम नहीं, सर्वनाम नहीं बल्कि एक विशेषण है। बुरा क्या है? एक विशेषण शब्द है। आंसर लगाएंगे विकल्प नंबर सी के साथ। बोला गया था ना किस, किस रूप में प्रयोग नहीं कर सकते हैं, बाकी क्रिया विशेषण, संज्ञा विशेषण सब में कर सकते हैं, बट सर्वनाम में नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। सब कोई सर्वनाम के किस प्रकार का उदाहरण है? सब कोई, तो आंसर होगा सब कोई यानी संयुक्त सर्वनाम। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी नंबर आपका सही होगा, बिल्कुल सही है। जो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें हम कहते हैं संयुक्त सर्वनाम कहते हैं। निम्नलिखित वाक्य में सर्वनाम पदबंध क्या है? जो लड़का कल आया था वह पढ़ता है। जो लड़का कल आया था वह पढ़ता है, ये कैसा है? ये सर्वनाम पदबंध देखिए आपका होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो लड़का कल आया था, ठीक है ना। सर्वनाम पदबंध पूछा गया है तो यहाँ पर आएगा जो लड़का कल आया था, ये क्या है आपका सर्वनाम पदबंध होगा आपका। निम्नलिखित वाक्य में सर्वनाम पदबंध क्या है? परेशानी में उलझा हुआ मैं कुछ भी नहीं कर पाया। आंसर बताइए यहाँ पर क्या होगा? सिंपल जवाब होगा परेशानी में उलझा हुआ मैं कुछ नहीं कर पाया, ठीक है ना। तो ये जो हमने आपको बताया है ये आपका सर्वनाम पदबंध आपका हो जाएगा। देखिए किसी वाक्य में जब कोई शब्द मिलकर सर्वनाम की तरह कार्य करने लगता है तो उसी को हम कहते हैं सर्वनाम पदबंध कहते हैं, ठीक है ना। आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका डी नंबर आपका सही होगा। यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर आपका सही होगा। चलिए चौवन नंबर बताइए। निम्नलिखित वाक्य में से यहाँ पर भी देखिए आपको पदबंध बताना है। बढ़ चढ़कर, बढ़ चढ़कर बातें करने वाले तुम संजीदा क्यों हो गए, है ना। यहाँ पर आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपका सर्वनाम होगा, ठीक है ना, अभी बता रहे थे। अगला प्रश्न बताइए। मैंने मेरे को सुधार लिया वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? अब मैंने मेरे को सुधार लिया, यहाँ पर होना चाहिए था मैंने अपने को सुधार लिया। यहाँ पर जो त्रुटि है ये सर्वनाम त्रुटि आपको देखने को मिल रही है, सर्वनाम की अशुद्धि देखने को मिल रही है। यहाँ पर होना चाहिए था मैंने अपने को सुधार लिया, ना कि मेरे को, ठीक है ना, मेरे नहीं अपना होता है। निम्नलिखित में से सर्वनाम बताइए यहाँ पर कौन सा है? छप्पन नंबर। तो अगर आप छप्पन नंबर में सर्वनाम की बात करेंगे, घर आप पहाड़ नदी लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो आप लिखा हुआ है आप कैसा है? आप क्या है? सर्वनाम है, ठीक है ना। आप यहाँ पर क्या होगा? सर्वनाम आपका हो जाएगा। बाकी घर पहाड़ नदी तो आपको दिख ही रहा है, ये क्या है? जातिवाचक संज्ञा है, ये जातिवाचक संज्ञा है।
यहाँ पर पूछा गया निम्नलिखित वाक्य में सर्वनाम के रूप में क्या प्रयोग किया गया है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, बताइए आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आंसर होगा ऐसा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी के साथ। सीधा शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? सीधा शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है? तो सीधा का देखिए यहाँ पर क्रिया विशेषण में तो आप कर सकते हैं सीधा शब्द का, संज्ञा में भी कर सकते हैं, विशेषण भी कर सकते हैं, है ना। देखिए हमने आपको बताया कि सर्वनाम होता क्या, सर्वनाम किसी संज्ञा के बदले में प्रयुक्त होते हैं। तो सिंपल से जवाब है ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, सी नंबर आपको लगा के आना होगा। कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द है, दिए गए विकल्पों में से चिन्हित करिए। कौन, तो कौन की बात हो रही है, कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द होता है, कैसा होता है, क्या होता है, कैसा, याद रखेंगे। कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द क्या होता है, कैसा होता है। हाँ बिल्कुल सही है। देखिए किस तो आपका प्रकार बोधक है और कितने और कितना ये आपके परिमाण बोधक है, ठीक है ना, परिमाण बोधक है। पिताजी आ रहे हैं सहारा दो, अब आप कहेंगे पिताजी आ रहे हैं ना, तो यहाँ पर क्या होगा, पिताजी आ रहे हैं उनको सहारा दो, ठीक है ना, उनको सहारा दो। साठ नंबर का यहाँ पर देख लीजिए सभी का जवाब सी आ रहा है। अगर सभी का जवाब सी आ रहा है तो समझ जाइए कि जवाब बिल्कुल आपका सही आपका होगा, ठीक है ना। यहाँ पर राइट आंसर सी नंबर जिनका भी आ रहा है बिल्कुल सही जवाब आपका हो।